नमस्कार दोस्तों, जीत आईएएस की ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। जीत आईएएस ऐप पर lecturer screening के लिए जो टेस्ट सीरीज अभी चल रही है उसमें मैं सामान्य हिंदी का टेस्ट सीरीज लेकर आया हूं आपके सामने। आज सामान्य हिंदी के कुछ चुनिंदा प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे। एक टेस्ट सीरीज जो है सामान्य हिंदी पर 50 प्रश्नों का ये टेस्ट सीरीज है, जिसमें मैं आपके साथ उनके जो भी उत्तर हैं उसको डिस्कस करूंगा पूरे आपके एक्सप्लेनेशन के साथ। हर प्रश्न का, हर प्रश्न, हर उत्तर का जो है स्पष्टीकरण दूंगा मैं आपको। इसमें पहला जो प्रश्न है, पहला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा शब्द तद्भव है। तद्भव तत्सम से संबंधित पहला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द तद्भव है, जिसमें चार विकल्प हैं आपके। पहला विकल्प है घात, दूसरा विकल्प है तोंद, तीसरा विकल्प है समश्रु, चौथा विकल्प है डी कोई नहीं। अब इसमें से सही उत्तर जो होगा आपका वो होगा बी। बी इसलिए होगा क्योंकि घात और समश्रु जो है ये दोनों तत्सम शब्द हैं। तद्भव जो है एकमात्र इन चारों विकल्पों में तोंद शब्द जो है वो तद्भव शब्द है। तोंद शब्द का तत्सम जो होता है वो होता है तुंद। अगर तोंद शब्द के तत्सम की बात करें तो इसका तत्सम होता है तुंद। दूसरा क्वेश्चन है कूली शब्द। कूली शब्द के बारे में पूछा गया है कि कूली शब्द किस भाषा का है, अरबी का है, फारसी का है, तुर्की का है या फ्रेंच है, फ्रांसीसी है। तो इसमें इस दूसरे प्रश्न का सही उत्तर जो होगा वो होगा तुर्की। कूली शब्द जो है ये टर्किश वर्ड है, तुर्की भाषा का शब्द है। तीसरा क्वेश्चन जो है आपका मनस्वी शब्द में प्रत्यय पूछा गया है कि मनस्वी शब्द में कौन सा प्रत्यय है, मनस्वी। अब यहां पर विकल्प, पहला विकल्प है वी, दूसरा विकल्प है स्वी, तीसरा विकल्प है ई बड़ी की मात्रा, और चौथा विकल्प है छोटी ह्रस्वी। यहां पर जो सही उत्तर है वो होगा पहला वी। वी इसलिए होगा क्योंकि इस शब्द की संरचना को अगर आप देखेंगे तो मनस मूल शब्द है और इसमें वी प्रत्यय लगा हुआ है। तो मनस मूल शब्द यदि हम बाहर ले लेते हैं तो देखिए इसमें प्रत्यय के रूप में क्या बचेगा, वी बचेगा। अतः सही उत्तर इसका जो है वो पहला विकल्प है वी।
अगला क्वेश्चन जो है, किस शब्द में प्रत्यय है? चार शब्द दिए गए हैं जिसमें हमें ये देखना है कि किस शब्द में प्रत्यय है या किस शब्द में प्रत्यय नहीं है। तो इसमें ये पूछा गया है किस शब्द में प्रत्यय है। पहला विकल्प है रचना, रच धातु और ना प्रत्यय है इसमें, अर्थात यहाँ प्रत्यय है। दूसरा विकल्प है प्यास, जिसमें पी धातु है और आस जो है ये प्रत्यय है। तीसरा विकल्प है बिछौना, जिसमें बिछ धातु है और औना जो है ये प्रत्यय के रूप में आया है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर तीनों शब्दों में प्रत्यय है, इसलिए इसका सही आंसर जो होगा वो होगा डी, अर्थात यहाँ प्रत्यय जो है वो सभी शब्दों में है। अगला क्वेश्चन जो है हमारा, जिसकी जीविका निश्चित न हो के लिए एक शब्द बताना है, जिसकी जीविका निश्चित न हो। विकल्प हमारे पास चार हैं। पहला विकल्प है भिक्षावृत्ति, दूसरा विकल्प है बेरोजगार, तीसरा विकल्प है बहुधंधी और चौथा विकल्प है आकाशवृत्ति। तो जिसकी जीविका निश्चित न हो उसके लिए एक शब्द होता है आकाशवृत्ति। इसका सही उत्तर जो होगा वो डी विकल्प होगा, आकाशवृत्ति। छठा क्वेश्चन जो है, जो पाप पुण्य हर्ष विषाद से मुक्त हो या परे हो, इसके लिए एक शब्द, इसके लिए एक शब्द जो होता है वो होता है केवलात्मा। जो पाप पुण्य और हर्ष विषाद से परे हो उसके लिए एक शब्द केवलात्मा होता है। अतः इस क्वेश्चन का सही उत्तर जो है वो बी ऑप्शन होगा, केवलात्मा। इसमें अदर जो ऑप्शन है दिव्य है, ये किसी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के लिए, वाक्यांश के लिए, एक शब्द के लिए नहीं आता। हुतात्मा शब्द जो है, हुतात्मा शब्द आता है, लेकिन हुतात्मा शब्द आता है कि जिसने किसी पुण्य कार्य हेतु प्राण त्याग किए हों उसके लिए आता है। पुण्य कार्य हेतु प्राण त्याग करने के लिए हुतात्मा शब्द आता है। अगला क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन, विरासत में मिली हुई जायदाद के लिए एक शब्द। विरासत में मिली हुई जायदाद के लिए एक शब्द जो होता है वो होता है रिक्त। रिक्त, ऐसा रिक्त। इसमें बाकी जो ऑप्शन है, जागीर है पहला ऑप्शन जो गलत है, जागीर कोई भी किसी को दे सकता है जागीर। पुश्तैनी से मतलब पूरे शब्द का बोध नहीं होगा, पुश्तैनी के साथ जायदाद शब्द जुड़े तब वो बात होगी, लेकिन यहाँ पर होता क्या है कि एक शब्द देना होता है तो दो शब्द हो जाएगा। पैतृक का मतलब पिता से संबंधित हो गया, अतः इसका सही उत्तर जो होगा वो सी, तीसरा विकल्प होगा, रिक्त।
अगला जो क्वेश्चन है हमारा, अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। वर्तनी परीक्षण से है। पहला विकल्प है सदृश्य। सदृश्य जो है ये गलत है। यदि शब्द होता सदृश तो सही होता, या शब्द होता सादृश्य तो भी सही होता। सदृश्य अपने आप में कोई शब्द नहीं होता, वो गलत है। अगर शब्द इस रूप में होता तब सही होता। अतः इसमें पहला ही ऑप्शन जो है आपका आंसर है। बाकी जो तीन शब्द लिखे गए हैं इसमें निर्लोभ सही विकल्प सही वर्तनी है, याज्ञवल्क्य ये भी सही वर्तनी है, और कैलाश में दंत्य स का प्रयोग होता है, यह भी अपने आप में सही वर्तनी है। नौवां क्वेश्चन जो है, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। इसमें हमें यह देखना है कि किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है। पहला शब्द जो है वो है अनाधिकृत, जो कि गलत है। ये शब्द होता है अनधिकृत, आ की मात्रा नहीं होती इसमें, ये शब्द होता है अनधिकृत। दूसरा जो शब्द है कृशांगिनी, इसमें इनी प्रत्यय का प्रयोग नहीं होता, ई प्रत्यय का प्रयोग होता है, अतः इसका शुद्ध रूप जो है वो होगा कृशांगी। तीसरा विकल्प जो है वो है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य भी शब्द जो है ये गलत है, या तो स्वस्थ होता तो सही होता, तो यहां पर जो है स्वस्थ शब्द जो है वो गलत है। यहां पर यदि स्वस्थ होता तो सही होता, या स्वास्थ्य होता तो सही होता। यहां जो शब्द दिया गया है स्वस्थ, स्वस्थ शब्द जो है वो गलत है अपने आप में। स्वस्थ शब्द गलत होता है, या तो स्वास्थ्य हो या स्वस्थ हो। तो इसमें जो है डी ऑप्शन सही होगा। सभी सारे शब्द अशुद्ध हैं क्योंकि ये बाहुल्यता गलत है, बहुलता, कृशांगिनी कृशांगी होगा, ये सारे के सारे ही गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है मतलब एक तरफ वाक्य दिए गए हैं और दूसरी तरफ वाक्य के प्रकार दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला वाक्य है इसमें कि शिक्षक ने ऐसी कहानी सुनाई कि छात्र मंत्रमुग्ध हो गए। यह संयुक्त वाक्य है जो कि गलत है, अतः ये विकल्प जो है ये सुमेलित नहीं है। तो इस प्रश्न का उत्तर यही होगा, शिक्षक ने ऐसी कहानी सुनाई कि छात्र मंत्रमुग्ध हो गए, यह अपने आप में एक मिश्र वाक्य है।
मिश्र वाक्य है। इसलिए आंसर यही होगा। गलती क्या है कि ये संयुक्त वाक्य नहीं है बल्कि मिश्र वाक्य है। इसके बाद के विकल्पों पर यदि आप नजर डालें, यदि आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो द्वार पर प्रतीक्षा करें, यह मिश्र वाक्य है, सही है। सड़क पार करता हुआ एक व्यक्ति वाहन से टकरा गया, यह सरल वाक्य है, यह भी शुद्ध है। तो ये लास्ट जो विकल्प है वो है तुम पढ़ने आए हो न कि तफरीह करने, यह अपने आप में संयुक्त वाक्य है जो एक विकल्प सूचक अव्यय के द्वारा जुड़ा हुआ है, तो यह भी सुमेलित है। तो कुल मिलाकर के जो ग्यारहवां प्रश्न है इसका आंसर जो होगा वो पहला होगा, यह मिश्र वाक्य है जिसके सामने संयुक्त वाक्य का विकल्प दिया गया है। अगला बारहवां क्वेश्चन, आश्रित वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो आश्रित वाक्य जो होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं। आश्रित वाक्य तीन प्रकार के होते हैं। पहला जो होता है उसको हम कहते हैं संज्ञा उपवाक्य, दूसरे को हम कहते हैं विशेषण उपवाक्य और तीसरे को हम कहते हैं क्रिया विशेषण उपवाक्य। तो ये ध्यान रखेंगे, आश्रित वाक्य जो हैं ये तीन प्रकार के होते हैं, संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य और क्रिया विशेषण उपवाक्य। कोई भी आश्रित उपवाक्य जब प्रधान वाक्य की संज्ञा या सर्वनाम के लिए आता है तब उसे हम संज्ञा उपवाक्य कहते हैं। जब आश्रित उपवाक्य प्रधान वाक्य की संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने के लिए आता है तब हम उसे विशेषण उपवाक्य कहते हैं। और जब आश्रित उपवाक्य प्रधान वाक्य की क्रिया की विशेषता बताने के लिए आता है या उसके लिए क्रिया विशेषण का कार्य करता है तब हम उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। तो इस तरह से आश्रित वाक्य जो होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं और इसमें सही आंसर जो होगा वो सौ तीसरा विकल्प होगा। नेक्स्ट तेरहवां क्वेश्चन है, अनुपसर्ग से बना हुआ शब्द कौन सा नहीं है? अब यहां चार शब्द हैं। पहला शब्द जो है अनुज, अनु उपसर्ग और ज मूल शब्द है इसमें। दूसरा विकल्प है अनुपात, इसमें भी अनु उपसर्ग है और पात मूल शब्द है। तीसरा जो विकल्प है अनुपमा, जिसमें अन उपसर्ग है और मूल शब्द जो है वो उपमा। अतः सही उत्तर क्या होगा? तीसरा विकल्प अनुपमा, क्योंकि अनुपमा शब्द में अनु उपसर्ग न होकर के अन उपसर्ग है, हलंत युक्त अन। चौदहवां जो क्वेश्चन है, परा उपसर्ग से बना हुआ शब्द कौन सा नहीं है? इसमें भी आपको चार शब्द दिए गए हैं, चार विकल्प हैं। पहला विकल्प है पराधीन, जो कि पर अधीन होता है।
पर अधीन, पर उपसर्ग है, अधीन मूल शब्द है, तो पराधीन में पर उपसर्ग है, अतः उत्तर आपका पहला विकल्प होगा पराधीन, क्योंकि यहां पर यह पूछा गया है कि परा उपसर्ग से बना हुआ शब्द कौन सा नहीं है। बाकी के तीन शब्दों पर अगर आप ध्यान दें तो पराक्रम में भी परा उपसर्ग है और क्रम जो है वो मूल शब्द है, पराजय में भी परा उपसर्ग है और जय मूल शब्द है, पराकाष्ठा में भी परा उपसर्ग है और काष्ठा जो है वो मूल शब्द है। तो इसका उत्तर चौदहवें प्रश्न का उत्तर पहला पराधीन। पंद्रहवां क्वेश्चन, किस शब्द में कृत प्रत्यय नहीं है? कृत और तद्धित ये दो तरह के प्रत्यय होते हैं। कृत प्रत्यय हम उन प्रत्ययों को कहते हैं जिन वे प्रत्यय जो क्रिया या धातु के अंत में जुड़े हों। इसके अतिरिक्त जो भी प्रत्यय होते हैं, चाहे वो संज्ञा में जुड़े हों, चाहे सर्वनाम के अंत में जुड़े हों, चाहे विशेषण के अंत में जुड़े हों, इन प्रत्ययों को तद्धित प्रत्यय कहा जाता है। तो ये स्पष्ट है कि हमें कृत और तद्धित प्रत्यय पहचानने के लिए मूल शब्द और प्रत्यय को अलग करना होता है और मूल शब्द की व्याकरणिक कोटि पहचाननी होती है कि वो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या क्रिया में से क्या है। यदि वो क्रिया है तो कृत प्रत्यय है, क्रिया के अतिरिक्त अन्य कुछ है तब वो तद्धित प्रत्यय हो जाता है। तो यहाँ पर यही हमें चुनना है कि किस शब्द में कृत प्रत्यय नहीं है, अर्थात जिस शब्द का मूल शब्द क्रिया नहीं है वही आंसर होगा। पहला विकल्प हम देखें पाठ, अक, पाठक शब्द है, तो पाठ जो है वो मूल शब्द है और अक प्रत्यय लगा हुआ है। पाठ मतलब पढ़ना यानी क्रिया है, तो इसमें कृत प्रत्यय है। दूसरा विकल्प है भगोड़ा, भाग, ओड़ा। भाग यानी भागना, यह भी क्या है, क्रिया है, अर्थात इसमें भी कृत प्रत्यय है। तीसरा जो विकल्प है खजानची, खजाना, खजाना के साथ ची प्रत्यय लगा हुआ है, खजाना जो है वो अपने आप में संज्ञा है, इसलिए हमारा उत्तर जो होगा वो सी होगा, खजानची। बाकी तीनों जो हैं उनमें कृत प्रत्यय है, क्योंकि बाकी शब्दों को अलग करके आप देखेंगे। चौथा विकल्प होनहार है, होना क्रिया है, अतः इसमें भी कृत प्रत्यय है, तो हमारा उत्तर इसमें पंद्रहवें क्वेश्चन में सी विकल्प होगा। सोलहवां क्वेश्चन जो है हमारा, किस शब्द में प्रत्यय नहीं है? तो यहां पर शब्दों को विश्लेषित करके हमें देखना पड़ेगा कि कहां पे प्रत्यय है, कहां पे प्रत्यय नहीं है। आइए विकल्पों को विश्लेषित करते हैं। पहला विकल्प पार्थ है, जो पृथा शब्द में अप्रत्यय के जुड़ने से बनता है, अर्थात इसमें प्रत्यय है। दूसरा शब्द दैत्य है, जो दीति शब्द में अप्रत्यय जुड़ने से बनता है, तो इस शब्द में भी प्रत्यय है। चौथा वासुदेव है, जो वसुदेव शब्द में अप्रत्यय जुड़ने से बनता है, अर्थात इसमें भी प्रत्यय है। अर्थात ए बी सी तीनों विकल्प जो हैं वो प्रत्यय वाले शब्द हैं, अतः इसमें जो सही उत्तर होगा वो डी होगा।
डी ऑप्शन ये है कि सभी में प्रत्यय है, तो सही उत्तर जो है वो डी है, इन सारे शब्दों में प्रत्यय जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन, सत्रहवां क्वेश्चन जो है वो ये है कि किस शब्द में दीर्घ संधि है। शब्दों का संधि विच्छेद करके हम देखते हैं दीर्घ संधि किसमें है। पहला शब्द जो है, पहला विकल्प जो है वो है निरीह। इसका संधि विच्छेद करेंगे तो निहधन ईह, स्पष्ट है यहां पर क्या है, विसर्ग संधि है। दूसरा जो शब्द है वो व्याकुल, विधन आकुल, यहां पर स्पष्ट है यण संधि है। तीसरा जो विकल्प है वो है नद्यूर्मी, नदी धन ऊर्मी। तो इन तीनों शब्दों में हमने देखा कि किसी में भी दीर्घ संधि नहीं है, अतः इसका भी उत्तर डी विकल्प होगा, किसी में नहीं, क्योंकि यहाँ पह, जो पहला है वो विसर्ग है, बाकी के जो दो विकल्प हैं वो यण संधि के उदाहरण है, अतः उत्तर आपका डी होगा, कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> वध्वैश्वर्य में कौन सी संधि है? तो वध्वैश्वर्य को तोड़ के आप देखिए, वधु धन ऐश्वर्य। अब यहां इसमें यही तो हुआ है कि ऊ की जो मात्रा है वो व में बदल गई है, ध आधा हो गया है, जो यण संधि का पहचान है। यण संधि में ई य में बदलता है, उ व में बदलता है और री र में बदलता है। अर्थात यहाँ आंसर जो होगा वो होगा आपका सी विकल्प। अठारहवें क्वेश्चन में उत्तर जो होगा वो सी विकल्प होगा, यण संधि। अगला उन्नीसवां क्वेश्चन, उन्नीसवें क्वेश्चन में है कौन सा विकल्प संगत नहीं है। इसमें चार शब्द संधि विच्छेद किए हुए हैं, हमें यह देखना है कि कौन सा गलत है। पहला विकल्प है भूस धन अन भूषण, जो कि सही है, संगत है। दूसरा विकल्प जो है अम धन मय, अम्मय, जो कि गलत है, ये होगा अप धन मय, अप के साथ मय के संयोग से अम्मय शब्द बनता है, तो ये संगत नहीं है। अर्थात हमारा उत्तर जो होगा वो बी ऑप्शन होगा, यहां पर बी विकल्प हमारा सही उत्तर है। बीसवां क्वेश्चन, किस शब्द में गुण संधि नहीं है? पहला शब्द है, पहला विकल्प महोर्जस्वी, महाधन ऊर्जस्वी। महाधन ऊर्जस्वी आ उ मिलके ओ बनना गुण संधि का उदाहरण है। दूसरा शब्द है प्रेत प्रधन इत, ये भी गुण संधि का उदाहरण है, अ ई मिल करके ए बन जाना।
तीसरा विकल्प जो है वो सरोरुह, सरह धन रूह, सरह धन रूह। तो सरह धन रूह जो है वो साफ तौर पे दिख रहा है हमें कि विसर्ग संधि का उदाहरण है। अतः सही उत्तर जो होगा वो सी विकल्प होगा। बीसवें क्वेश्चन का जो उत्तर होगा वो तीसरा सरोरुह शब्द होगा। राजर्षि में भी गुण संधि है क्योंकि और ये मिल करके अर बन रहा है, जो गुण संधि की पहचान है। अब अगले प्रश्न पर हम बात करते हैं। अगला प्रश्न है, मनगढ़ंत सामासिक पद में कौन सा कारक है? तो मनगढ़ंत शब्द का विग्रह करेंगे तो मन से गढ़ा हुआ, मन से गढ़ा हुआ यानी यहां पर करण कारक है। करण कारक का मतलब होता है क्रिया का साधन। तो मन से गढ़ा हुआ में से जो है वो साधन का कार्य कर रहा है, इसलिए यहां पर सही विकल्प, सही उत्तर जो होगा वो सी विकल्प होगा, तीसरा करण कारक। बाईसवां क्वेश्चन, अनादि शब्द में समास पूछा गया है कि अनादि शब्द में कौन सा समास है। तो यहां पर नकारात्मक उपसर्ग, जो ऐसे उपसर्ग हों जो निषेध सूचक हैं, उनसे बने हुए समास जो हैं वो नए तत्पुरुष समास के अंतर्गत रखे जाते हैं। अतः बाईसवें प्रश्न का सही उत्तर भी नए तत्पुरुष सी विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन, तेईसवां क्वेश्चन, अहोरात्र में समास पूछा गया है। अहोरात्र से मतलब अहन रात्रि, अहन मतलब दिन, रात्रि, तो दिन रात यानी यहां पर सही विकल्प जो होगा वो द्वंद्व समास होगा, द्वंद्व का उदाहरण है। चौबीसवां क्वेश्चन, राधा आएगी तो रमा जाएगी, यह वाक्य किस प्रकार का है? तो अर्थ के आधार पर पूछा गया है, जाहिर सी बात है यह प्रश्न, क्योंकि इसमें जो विकल्प हैं वो अर्थ के आधार पर दिखाई दे रहे हैं। विधानार्थक है, संकेतार्थक है, अन्य दो विकल्प भी हैं, संदेहार्थक और आज्ञार्थक। ये चारों विकल्प अर्थ के आधार पर वाक्य भेद के हैं। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर हमें अर्थ के आधार पर वाक्य भेद बताना है कि राधा आएगी तो रमा जाएगी या रमा आएगी तो राधा जाएगी। ये ध्यान रखेंगे वाक्य में अर्थ के आधार पर। जब एक कार्य का होना दूसरे कार्य पर आश्रित हो तो ऐसे वाक्य को संकेतवाचक या संकेतार्थक वाक्य कहा जाता है। तो इसमें जो सही उत्तर है आपका वो बी विकल्प है, संकेतार्थक। नेक्स्ट क्वेश्चन, विलोम शब्दों का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अर्थात यहाँ चार जो विकल्प दिए गए हैं उसमें शब्द और विलोम का जोड़ा बनाया गया है, जिसमें से एक विकल्प ऐसा है जो शब्द और उसके विलोम का जोड़ा नहीं है। उसी, वही हमारा उत्तर है, उसी को चुनना है, क्योंकि प्रश्न यह है कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। पहला विकल्प है विहित निषिद्ध, जो कि विलोम होता है, एक दूसरे का विहित का विलोम निषिद्ध होता है।
दूसरा विकल्प जो है वो विज्ञ प्राज्ञ। विज्ञ और प्राज्ञ ये दोनों शब्द जो हैं ये समानार्थी होते हैं, एक दूसरे के पर्याय हैं। अतः हमारा उत्तर जो होगा यही होगा, क्योंकि यह युग्म सुमेलित नहीं है। विज्ञ के साथ यदि अज्ञ शब्द होता तो तब ये सुमेलित होता, तब हमारा उत्तर यहाँ पर सही होता। बाकी जो दो विकल्प हैं वो बिल्कुल सही हैं, विलोम शब्दों के जोड़े हैं, क्योंकि रुक्ष का मृदु होता है विलोम और समास का व्यास होता है विलोम, तो बाकी के विकल्प सब ठीक हैं। हमारा उत्तर जो है असंगत, असुमेलित जो है वो बी विकल्प है, अतः उत्तर हमारा बी होगा। छब्बीसवां क्वेश्चन, ऋजु का विलोम। ऋजु का मतलब सरल होता है, तो जाहिर सी बात है कि सरल जो है उसका समानार्थी है। वाम का मतलब बायां होता है, तो ये भी नहीं होगा। सी तीसरा विकल्प जो है वो वक्र है, वक्र का मतलब टेढ़ा होता है, तो सरल का विलोम टेढ़ा होता है, अर्थात ऋजु का विलोम क्या होगा, वक्र होगा। तो छब्बीसवां क्वेश्चन जो है उसका उत्तर जो है सी विकल्प सही है। चौथा जो बंक शब्द है, बंक का मतलब भी विपरीत या उल्टा होता है। सत्ताईसवां क्वेश्चन, सृष्टि का विलोम शब्द। सृष्टि का विलोम शब्द जो है वो प्रलय होता है, अर्थात यहाँ पर हमारा आंसर जो होगा वो डी विकल्प होगा। सृष्टि, अगर सृजन होता तो विनाश कर देते। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, केस का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें से तीन जो हैं वो केस के पर्यायवाची हैं, एक ऐसा शब्द है जो केस का पर्यायवाची नहीं है, हमें उसी विकल्प का चुनाव करना है। कच केस का पर्यायवाची होता है। दूसरा जो विकल्प है कंज। कंज शब्द जो है ये केस का पर्यायवाची नहीं होता, बल्कि ये जो होता है ये कमल का पर्यायवाची होता है। कंज शब्द जो है ये कमल का पर्यायवाची होता है। अतः हमारा उत्तर जो है वो बी ऑप्शन होगा, क्योंकि यह केस का पर्यायवाची नहीं है बल्कि ये कमल का पर्यायवाची है। बाकी ये तीनों जो हैं कच, कुंतल और बाल, ये तीनों के तीनों ही क्या होते हैं, केस के पर्यायवाची होते हैं। उनतीसवां क्वेश्चन, कौन सा शब्द विद्वान का पर्याय है? चार शब्द दिए गए हैं जिसमें ये पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा शब्द विद्वान का पर्यायवाची है। पहला विकल्प है कोविद, होता है। दूसरा विकल्प है विज्ञ, यह भी होता है। तीसरा विकल्प है विशारद, यह भी विद्वान का पर्यायवाची होता है। तो जाहिर सी बात है कि इसका जो उत्तर होगा वो डी विकल्प होगा। सभी जो तीनों शब्द हैं उपर्युक्त, ये तीनों के तीनों विद्वान के पर्यायवाची हैं, अतः यहाँ पर आंसर जो होगा वो डी विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन, तीसवां क्वेश्चन, अर्गला शब्द का उचित पर्याय होगा। पहला विकल्प है दरवाजा, नहीं होता। दूसरा विकल्प है पर्दा, यह भी नहीं होता।
तीसरा विकल्प जो है इसमें सिटकनी था, जो इसका सही विकल्प जो है, सही उत्तर जो है वो सिटकनी होता है। तो इसमें सिटकनी इसका सही विकल्प है। यहाँ पर एक टाइपिंग मिस्टेक हुई है, जो विकल्प उत्तर होना चाहिए वो छूट गया है, उत्तर का विकल्प यहाँ पर नहीं है, ध्यान देंगे। अर्गला शब्द का जो पर्याय है वो सिटकनी, जो हम दरवाजे में लगाते हैं वो उसका पर्यायवाची होता है। एनीवे आंसर यही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा अर्क का अर्थ है? अर्क का सही अर्थ इनमें से कौन सा है? पहला विकल्प है आसव, यह अर्क का अर्थ होता है। दूसरा विकल्प है तांबा, यह भी अर्क का एक अर्थ होता है। तीसरा विकल्प है इंद्र, यह भी अर्क का एक अर्थ होता है। अर्थात यहाँ जो हमारा आंसर होगा वो डी विकल्प होगा, सभी हैं। बत्तीसवां क्वेश्चन, यह प्रस्ताव सबको स्वीकार है, इस वाक्य का निषेध वाक्य बताना है। इस वाक्य का निषेध वाक्य कौन सा होगा? पहला है यह प्रस्ताव सबको स्वीकार नहीं है, जो गलत है। यह प्रस्ताव किसी को स्वीकार नहीं है, यह भी गलत है। तीसरा विकल्प जो है इस प्रस्ताव पर किसी को आपत्ति नहीं है, यही सही उत्तर होगा। कभी भी जब हम वाक्य को विधि से निषेध में या निषेध से विधि में जब भी बदलते हैं तो हमें इस बात का ध्यान रखना, बिल्कुल अनिवार्यतः इस बात का ध्यान रखना है कि वाक्य का अर्थ बदले बिना वाक्यांतरण हो। तो पहले दूसरे विकल्प में जो है वाक्यों के अर्थ बिल्कुल विपरीत हो जा रहे हैं, उलट जा रहे हैं, इसलिए ये आंसर नहीं होंगे। तीसरा जो विकल्प है इस प्रस्ताव पर किसी को आपत्ति नहीं है का सीधा सा मतलब यही है कि यह प्रस्ताव सबको स्वीकार है, तो इसलिए आंसर यहाँ पर हमारा सी होगा। अदर एग्जाम्पल में भी ये ध्यान रखेंगे कि हिंदी में जब भी वाक्यांतरण करते हैं तो वाक्य के अर्थ को अक्षुण्ण रखते हुए, अर्थ नहीं बदलना चाहिए, वाक्य का सिर्फ रूप बदलना चाहिए। तैंतीसवां क्वेश्चन, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। चार वाक्य दिए गए हैं जिसमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है इसका हमें चुनाव करना है। पहला वाक्य है राम ने पुस्तक खरीदा, जो कि गलत है, खरीदा ना होकर के खरीदी। यहां पर जो है क्रिया का लिंग गलत है, स्त्रीवाचक क्रिया रूप होना चाहिए जो पुरुषवाचक है, इस वजह से ये गलत है। मैंने मेरा कार्य पूर्ण कर लिया, यहां पर सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है, मेरा का प्रयोग नहीं होगा, मैंने अपना कार्य पूर्ण कर लिया।
उसका कद मुझसे बड़ा है, यहाँ पर विशेषण संबंधी अशुद्धि है, कद के लिए लंबा विशेषण प्रयोग होना चाहिए, न कि बड़ा। यानी यह वाक्य उसका कद मुझसे लंबा है ऐसा होता तो वाक्य शुद्ध होता। अर्थात ए बी सी ये तीनों ही वाक्य जो हैं ये गलत हैं। इसका सही उत्तर जो है वो डी विकल्प है, जिसमें वाक्य है रमेश स्वयं आकर क्षमा मांगेगा। इस वाक्य में किसी भी प्रकार की व्याकरणिक त्रुटि नहीं है। ऊपर के जो तीन वाक्य हैं उन तीनों वाक्यों में व्याकरणिक त्रुटियां हैं, जिसे मैंने आपको बताया कहाँ। पहले वाक्य में क्रिया का लिंग गलत था, <clears throat> दूसरे वाक्य में सर्वनाम संबंधी अशुद्धि थी, तीसरे वाक्य में विशेषण संबंधी अशुद्धि थी। कद के लिए लंबा विशेषण प्रयोग होता है, न कि बड़ा। <clears throat> नेक्स्ट चौंतीसवां क्वेश्चन, इसमें भी अशुद्ध वाक्य का चयन करना है, यानी तीन वाक्य शुद्ध हैं, एक अशुद्ध है। पहला, सिवाय तुमको छोड़कर कोई मेरे समर्थन में नहीं है। यह वाक्य जो है ये गलत है, क्योंकि या तो सिवाय का प्रयोग करें या फिर तुमको छोड़कर, सिवाय तुम्हारे लिखें या तुमको छोड़कर लिखें, दोनों का प्रयोग करना असंगत है। अतः पहला वाक्य जो है वो गलत है। दूसरा वाक्य है लता दिन भर गाती गाती थक गई, यह वाक्य भी अशुद्ध है। इस वाक्य में भी वचन संबंधी अशुद्धि है, लिंग संबंधी अशुद्धि है। गाते गाते थक गई होना चाहिए, न कि गाते गाते थक गई। तो यहां पर यह विकल्प जो होगा लता दिन भर गाते गाते थक गई। तीसरा विकल्प है शिक्षक ने मेरी बातें ध्यानपूर्वक सुनी। शिक्षक ने मेरी बातें ध्यानपूर्वक सुनी, यह वाक्य व्याकरणिक दृष्टि से पूर्णतः सही है। अर्थात यहाँ जो आंसर होगा वो डी होगा। डी आंसर में विकल्प ये है कि अ और ब दोनों ही वाक्य गलत हैं, जो कि हैं हमने देखा, पहला और दूसरा दोनों ही वाक्य गलत है। तो इसका सही उत्तर जो होगा वो डी होगा। अगला क्वेश्चन मुहावरे से है, चड्ढी गांठना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो चड्ढी गांठना मुहावरे का सही अर्थ होता है अधिकार जताना, किसी चीज पर अपना हक जताने के लिए मुहावरा प्रयोग किया जाता है, चड्ढी गांठना। नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीसवां क्वेश्चन, जनवासे की चाल चलना मुहावरे का सही अर्थ। जनवासे की चाल चलना मुहावरे का सही अर्थ होता है सुस्त होना, धीमा होना। तो जाहिर सी बात है इसका जो सही उत्तर है वो तीसरा विकल्प है सी, सुस्त होना।
अगला क्वेश्चन जो है, खरा खेल फर्रुखाबादी खेलना मुहावरे का अर्थ पूछा गया है, जिसका अर्थ होता है निष्कपट व्यवहार करना। तो यहाँ डी ऑप्शन सही होगा, डी इसका उत्तर होगा। अड़तीसवां क्वेश्चन है, घड़ी में तोला घड़ी में मासा, ये एक लोकोक्ति है, इसे पल में तोला पल में मासा भी कहा जाता है। इसका संदर्भ क्या है या इसका सही अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है बुद्धि का स्थिर न होना, मतलब कभी कुछ कहते हैं कभी अपने ही निर्णय से पलट जाते हैं, वैसी स्थिति को कहते हैं घड़ी में तोला घड़ी में मासा। तो इसका उत्तर जो होगा वो पहला विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन उनचालीसवां क्वेश्चन, हौज भरे तो फव्वारे छूटे, एक लोकोक्ति है, इस लोकोक्ति का अभिप्राय पूछा गया है। हौज भरे तो फव्वारे छूटे लोकोक्ति से अभिप्राय होता है कि आमदनी होने पर ही खर्च हो, अतः इसका सही उत्तर जो है वो बी ऑप्शन है, आमद होने पर खर्च होना या खर्च करना, इसका सही विकल्प बी ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन। चालीसवां क्वेश्चन है, शौकीन बुढ़िया चटाई का लहंगा, ये एक लोकोक्ति है जिसका अर्थ पूछा गया है। तो इस लोकोक्ति का अर्थ होता है बेढंगा शौक, अतः इसका सही उत्तर जो है पहला विकल्प है ए। अगला इकतालीसवां क्वेश्चन जो है, पुल्लिंग शब्द का चयन करना है। चार शब्द दिए गए हैं जिसमें से एक पुल्लिंग शब्द है सजावट, स्त्रीलिंग शब्द है, सजावट अच्छी है। आहट, यह भी स्त्रीलिंग है, उसकी आहट हुई। मणि, यह भी स्त्रीलिंग शब्द है, सर्प की मणि या अच्छी मणि, यह भी स्त्रीवाचक शब्द है। चौथा विकल्प जो है ये सही उत्तर है मोती, मोती चमकता है, ये पुल्लिंग शब्द है, पुरुषवाचक शब्द है, अतः इकतालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर डी विकल्प होगा, मोती। <clears throat> बयालीसवां क्वेश्चन, संज्ञा सर्वनाम क्रिया आदि का आधार बताने वाले कारक क्या कहलाते हैं? तो संज्ञा सर्वनाम क्रिया आदि का आधार बताने वाले जो कारक होते हैं उसे अधिकरण कारक कहा जाता है। अतः बयालीसवां क्वेश्चन जो है उसका सही उत्तर जो होगा वो दूसरा विकल्प होगा बी, अधिकरण कारक। अधिकरण का अर्थ ही होता है आधार। तैंतालीसवां क्वेश्चन, मैंने अभी अभी रोटी खाई है, वाक्य किस काल में है? मैंने अभी अभी रोटी खाई है, इस वाक्य से दो भाव लक्षित होते हैं। पहला भाव तो ये है कि रोटी खाने की क्रिया समाप्त हो चुकी है, यानी भूतकाल में है। दूसरा, अभी अभी खाई है से ये भाव भी लक्षित होता है कि जो क्रिया हुई है रोटी खाने की उसका प्रभाव अभी शेष है। तो जब क्रिया भूतकाल में हुई हो और उसका प्रभाव अभी शेष हो तो ऐसे वाक्य के काल को हम कहते हैं आसन्न भूत, मतलब सन्निकट भूत में क्रिया हुई है। अतः तैंतालीसवां क्वेश्चन का सही आंसर जो होगा वो तीसरा विकल्प होगा, सी, आसन्न भूत। नेक्स्ट, आपके सिवा कोई इस पद के योग्य नहीं है। इसमें सिवा शब्द को रेखांकित किया गया और पूछा गया है कि यह किस प्रकार का व्याकरणिक पद है। तो यह जो है आपके सिवा, यह एक संबंध बोधक अव्यय है। अतः चौवालीसवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वो बी विकल्प होगा, दूसरा विकल्प होगा। पैंतालीसवां क्वेश्चन, समानार्थी शब्दों का कौन सा युग्म संगत नहीं है? समानार्थी शब्दों का कौन सा युग्म संगत नहीं है, अर्थात चार शब्दों के जोड़े दिए गए हैं जिसमें से तीन संगत है, एक शब्द जो है जोड़ा उसका असंगत है। पहला कीर तोता, कीर और तोता एक दूसरे के समानार्थी हैं, पर्यायवाची होते हैं, अतः ये सही है। कांतार जंगल, ये भी एक दूसरे के समानार्थी शब्द हैं, यह भी सही है। केतु झंडा एक दूसरे के समानार्थी हैं, यह भी संगत है। चौथा जो विकल्प है कुलिस और कृपाण, यह संगत नहीं है क्योंकि कुलिस शब्द का अर्थ वज्र होता है। कुलिस शब्द जो है इसका अर्थ होता है वज्र, अर्थात हमारा उत्तर जो होगा पैंतालीसवें प्रश्न का वो डी ऑप्शन होगा, लास्ट वाला, कुलिस और कृपाण वाला, क्योंकि कुलिस का जो अर्थ होता है वो वज्र होता है। छियालीसवां क्वेश्चन, हिंदी व्यंजनों में आगत व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो हिंदी व्यंजन वर्णों में आगत व्यंजन जो हैं वो पांच हैं जो फारसी से आए हुए हैं, जो नुक्ता वाले वर्ण होते हैं, क ख ज प फ, क ख ग ज फ, ये पांच। एक बार मैं पुनः लिख देता हूं, क ख ग ज और फ, ये पांच जो व्यंजन वर्ण है ये फारसी से आए हुए वर्ण हैं। अतः आगत वर्णों की संख्या क्या हुई? पांच हुई। तो छियालीसवां क्वेश्चन का हमारा जो उत्तर है वो है सी विकल्प पांच। सैंतालीसवां प्रश्न, किस शब्द में विदेशी प्रत्यय है या आगत प्रत्यय है? पहला शब्द है हमलावर। हमलावर शब्द में प्रत्यय विन्यास देखें तो हमला जो है वो शब्द है और आवर प्रत्यय है जो कि विदेशी भाषा का है। तो सैंतालीसवां क्वेश्चन जो है ये पहला ही विकल्प इसका उत्तर है, हमलावर शब्द। बाकी जो तीन विकल्प हैं, बपौती में बाप औती, यहाँ औती प्रत्यय है।
दढ़ियल में यल प्रत्यय है जो हिंदी है, झगड़ैल में एल प्रत्यय है जो कि हिंदी का है। तो एक ही ऐसा शब्द है हमलावर जिसमें जो प्रत्यय है आवर फारसी भाषा का है। अतः सैंतालीसवें क्वेश्चन का उत्तर जो होगा वो पहला विकल्प होगा अ। अड़तालीसवां क्वेश्चन, इनमें से कौन सा शब्द तद्भव है? हरिण, हरिण तत्सम शब्द है, इसका तद्भव जो होता है वो होता है हिरण। <clears throat> तैल तत्सम शब्द है, तैल शब्द का तद्भव जो होता है वो होता है तेल। उत्साह भी तत्सम शब्द है जिसका तद्भव होता है उछाह। चौथा विकल्प हमारा उत्तर होगा, ये तद्भव शब्द है मोती। मोती का जो तत्सम होता है वो मौक्तिक या मुक्ता। मोती के तत्सम को आप दो तरीके से ध्यान रख सकते हैं, या तो मौक्तिक या मुक्ता। मुक्ता भी कहते हैं और मौक्तिक भी कहा जाता है। तो 48वें क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो डी विकल्प होगा। <clears throat> उनचासवां क्वेश्चन, इनमें से कौन सा शब्द संकर शब्द है? संकर शब्द वे होते हैं जो तत्सम तद्भव या देशज शब्द के साथ जब विदेशी शब्द के मिलने से एक स्वतंत्र नया शब्द बनता है तो उस शब्द को हम संकर शब्द कहते हैं। तो यहां पर टैंक युद्ध, टैंक विदेशी शब्द है, युद्ध तत्सम शब्द है, यानी ये संकर है। मसालेदार, मसाला तद्भव शब्द है, दार जो प्रत्यय है वो हिंदी का है, ये भी संकर शब्द हो गया। किराया जो शब्द है हिंदी का है, दार जो प्रत्यय है वो विदेशी है, अर्थात ये भी शब्द संकर हो गया। अर्थात यहाँ उनचासवें क्वेश्चन का सही उत्तर जो होगा वो डी विकल्प होगा। इसमें सभी के सभी शब्द संकर हैं। टैंक युद्ध भी संकर है, मसालेदार भी संकर है और किराएदार शब्द भी संकर शब्द है। नेक्स्ट लास्ट, भाववाच्य की क्रिया होती है। भाववाच्य की क्रियाएं सदैव एक वचन पुल्लिंग में होती है। अतः पचासवें क्वेश्चन का जो उत्तर है वो पहला विकल्प है, ए विकल्प है। भाववाच्य की क्रिया जो होती है वो हमेशा एक वचन में होती है और पुल्लिंग होती है। तो ये आज का हमारा टेस्ट पेपर डिस्कशन था। फिर मिलते हैं दूसरे टेस्ट पेपर के साथ। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।